सर्दियों में methi matar malai ki sabzi बनाने के लिए हमने यहाँ पर 100 ग्राम मटर ली है 250 ग्राम हमने यहाँ पर हरी वाली मेथी ली है। अब हम एक पैन लेंगे, पैन में डालेंगे दो बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को हीट कर लेते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हींग और जीरा। जीरा को हल्का सा चटकने देते हैं। इसके बाद हम इसे इसमें डालेंगे तीन बारीक कटी हुई प्याज, दो हरी मिर्च हम इसमें ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर तीन मीडियम साइज़ के। तो हम यहाँ पर चला लेते हैं, सारी चीज़ों को अच्छे से सॉफ्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम इसको दो मिनट के लिए ढक कर रख देते हैं। तो टमाटर अभी अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुए हैं तो थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे। वापस इसको ढक कर रख देते हैं दो मिनट के लिए। तो दो मिनट हो गए हैं, टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इस पर स्पैचुला की सहायता से हम इसको हल्का सा मैश कर लेते हैं। इसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा कर ले, ठंडा करने के बाद हम इसको मिक्सी के जार में ऐड करेंगे और इसको एक, इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड करते लेते हैं और एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। इसको साइड में रखते हैं। तो चलिए एक पैन लेते हैं। एक पैन में डालेंगे दो बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को गर्म करते हैं। इसके बाद हमने तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची एक और यहाँ पर कुछ हमने लौंग और काली मिर्च के दाने डाले हैं। एक चम्मच हमने यहाँ पर जीरा डाला है, आधा चम्मच हमने यहाँ पर हल्दी और एक चम्मच के करीब हमने यहाँ पर नमक ऐड करा है। नमक अपने स्वाद के अनुसार ही डालिएगा। अब हम मेथी को कुक कर लेते हैं। तो थोड़ा सा मेथी को सॉफ्ट करेंगे, बराबर चलाते हुए दो मिनट के लिए हम इसको ढक कर रख देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मेथी है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। इसका भी पानी जो है वो हम अच्छे से जला देते हैं। तो मेथी कुक हो चुकी है। इसके बाद हम इसमें पेस्ट पेस्ट डालेंगे जो हमें टमाटो और अनियन का बनाया हुआ है। अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर दो चम्मच धनिया पाउडर, एक कश्मीरी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इससे कलर अच्छा आएगा। अब हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढककर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। तो उससे पहले हम इसमें मटर ऐड कर देते हैं। अब हम इसको ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गए हैं, सब्ज़ी हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है। अब हम इसमें आधा कप मलाई डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर फ्रेश मलाई ली है, दूध की निकली हुई। तो अच्छे से मिक्स करेंगे मलाई को भी और वापस हम इसको फिर से दो मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी हमारी बहुत ही अच्छे से बन चुकी है, अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला और एक चम्मच कसूरी मेथी। तो अच्छे से हम इसको डालेंगे और मिक्स कर देते हैं। तो I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।